क्या आप भी इंडिया में रहते हुए सीओडी मोबाइल वॉर जोन खेलना चाहते हो? इस वीडियो में आप सभी को पूरी प्रोसेस बताने वाला हूँ कैसे आप सीओडी मोबाइल का वॉर जोन का एपीके डाउनलोड करके खेल सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर चुका हूँ सीओडी मोबाइल वॉर जोन। ये देख सकते हैं भाई, मैंने COD mobile Warzone download कर लिया एंड आपको भी बताने वाला हूँ कैसे आप डाउनलोड कर सकते हो, खेल सकते हो। तो सिंपली आप लोग को अपना क्रोम ओपन कर लेना है। क्रोम पे लिखना है भाई डार्क स्क्वाड गेमिंग, जो मैं लिख रहा हूँ सेम टू सेम यही लिखिएगा आप लोग भाई। यहाँ पे डार्क स्क्वाड गेमिंग, जैसा कि आप देखते हो सेम टू सेम मीनिंग भी यही लिखिएगा एंड गाइस सेम यही लिखिएगा। आपको सिंपली लिख के ये सर्च कर देना है, डिस्क्रिप्शन भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो जैसे ही सर्च करेंगे आप देखते हो डार्क स्क्वाड गेमिंग नाम की एक वेबसाइट आ जाएगी। तो सिंपली इस पर आपको क्लिक करके ओपन कर लेना है। तो जैसे ही गाइस क्लिक करेंगे, ये देख सकते हो मेरा वेबसाइट ओपन हो चुका है। तो मैं भाई यहाँ पे ऊपर ही आप देख सकते हो लिखा है how to download COD mobile Warzone mobile APK in any country. तो गाइस सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद जैसा कि आप देखते हो पोस्ट ओपन हो चुका है एंड इस पोस्ट में मैंने आपको पूरी स्टेप बाय स्टेप गाइड किया है। जैसा कि आप देखते हो यहाँ पे लिखा है follow below step to download COD Warzone mobile. And guys यहाँ पे मैंने आपको एक वीपीएन का लिंक प्रोवाइड किया है, मतलब एक वीपीएन प्रोवाइड किया है जिस वीपीएन से आप डाउनलोड कर पाओगे। एंड उसके बाद पूरी प्रोसेस बताई वीपीएन डाउनलोड करने के बाद क्या करना है, लेकिन मैं आपको इस वीडियो में भी बता देता हूँ। सिंपली आपको क्लिक here पे क्लिक करना है। क्लिक here पे क्लिक करने के बाद आप सभी यहाँ पे मीडिया फायर पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। वहाँ से आप सभी को एपीके डाउनलोड कर लेना है। ये वीपीएन का एपीके डाउनलोड करने के बाद आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ, एक बार मैंने यहाँ पे एपीके इंस्टॉल किया है। तो देख सकते हो गाइस ये वाली एपीके जो यहाँ पे देख सकते हो भाई वीपीएन नाम से ये वाली एपीके मैं एक बार आपको बाहर भी लेके चल के दिखा देता हूँ। तो मेरे भाई यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाली एपीके आपको डाउनलोड कर लेनी है, इंस्टॉल कर लेनी है। जैसे गाइस इसको आप लोग इंस्टॉल कर लोगे, इसको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद गाइस आपको नीचे ही देखने को मिल जाएगा कनेक्ट टू ऑस्ट्रेलिया, आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। एक बार ओपन होने देते हैं फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो देख सकते हो गाइस यहाँ पे ओपन हो चुका है। इसको यहाँ पे कनेक्ट टू ऑस्ट्रेलिया लिखा हुआ है। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे ओके का ऑप्शन आ जाएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑस्ट्रेलिया का वीपीएन कनेक्ट करा लेना है। तो सिंपली गाइस यहाँ पे देख सकते हो कनेक्ट हो चुका है। कनेक्ट होने के बाद आप सभी को अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। भाई इस प्ले स्टोर का क्लियर डाटा कर लीजिएगा। यहाँ पे क्लिक करना है आपको, ऐप इन्फो में चले जाइएगा। उसके बाद आप सभी को प्ले स्टोर का क्लियर डाटा कर लेना है। क्लियर ऑल डाटा आप लोग कर लीजिएगा। उसके बाद गाइस आप लोग प्ले स्टोर ओपन कर लीजिएगा। थोड़ा सा टाइम लगेगा प्ले स्टोर ओपन होते टाइम गाइस, क्योंकि एक बार फिर से सब कुछ सेटअप होता है। फिर उसके बाद जैसे ही गाइस आप जाके यहाँ पे सर्च करोगे सीओडी warzone mobile, जैसा कि आप देखते हो प्री रजिस्ट्रेशन की जगह आपको इंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एंड सिंपली आप यहाँ से क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद अंदर जो रिसोर्सेज वगैरह रहेंगे आसानी से डाउनलोड हो जाएगा एंड बिना वीपीएन आप खेल पाओगे COD mobile Warzone India में। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे ऐसे और इंटरेस्टिंग कंटेंट के लिए। मिलते हैं अगर कमाल के वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.